Hello students, today's subject Hindi. Today we are going to learn अह की मात्रा। So children, हमने देखा अह की मात्रा शब्द कैसे हम पढ़ते हैं। अभी हम Worksheet देखेंगे। अह की मात्रा को विसर्ग बोलते हैं। ओके, अभी हम शब्द वाचन करेंगे। ये देखो, पहला शब्द है हमारा प्रात, त को अह की मात्रा तः, प्रातः यानी कि सुबह। न म म को अह की मात्रा नमः यानी कि नमस्कार। छ, छ को अह की मात्रा छह यानी कि सिक्स नंबर। फोर, चार नंबर का है अ, त, त को अह की मात्रा अतः यानी कि इसलिए। पाँच नंबर है स्व, त, त को अह की मात्रा स्वतः अपने आप। सिक्स नंबर है पु, न, न को अह की मात्रा पुनः यानी कि दोबारा। सात नंबर है मुख्यतः, मुख्य त, त को अह की मात्रा मुख्यतः मुख्य रूप में। आठ नंबर है संभवतः, संभवतः त, त को अह की मात्रा संभवतः यानी कि शायद। नाइन नंबर है हमारा, नौ नंबर है निसंदेह, नी को अह की मात्रा निसंदेह अवश्य। दस नंबर का है हमारा विशेष, विशेषतः, त को अह की मात्रा विशेषतः खास तौर पर। ओके स्टूडेंट्स, कैसे पढ़ना है समझ में आया आपको? अभी हम अह की मात्रा के कुछ वाक्य देखेंगे। ये देखो यहाँ पे कुछ वाक्य दिए हैं, इसे हम पढ़ेंगे। पहला हमारा वाक्य है रेखा प्रातः छः बजे उठती है। इस वाक्य में प्रातः और छह यानी कि रेखा सुबह छः बजे उठती है। यहाँ पे त को अह की मात्रा लगी है और छ को अह की मात्रा लगी है। ओके, ये है दो नंबर का हमारा सेंटेंस है अजय ने सूरज को नमः किया।
इस सेंटेंस में नमः इस शब्द को अह की मात्रा लगी है, म को अह की मात्रा लगी है। नमः यानी कि नमस्कार। ओके, ये तीन नंबर का हमारा वाक्य है। काम गलत हो जाने के कारण गौरी को पुनः लिखना पड़ा। इस सेंटेंस में न को अह की मात्रा लगी है, पुनः यानी कि फिर से। नमन को भूख लगी थी, अतः इसने खाना खाया। उसने खाना खाया मतलब इस सेंटेंस में अतः, अतः यहाँ पे त को अह की मात्रा लगी है, अतः नहीं इसलिए उन नमन ने खाना खाया। ओके, यहाँ पे देखो शब्द जोड़, अभी हम शब्द जोड़ करेंगे। पहला शब्द है हमारा नमः। न जमा म जमा अह की मात्रा नमः। न जमा म जमा अह की मात्रा नमः। अ जमा त जमा अह की मात्रा अतः। अ जमा त जमा अह की मात्रा अतः। प जमा छोटे उ की मात्रा जमा न जमा अह की मात्रा पुनः। स जमा अम की मात्रा जमा भ जमा व जमा त जमा अह की मात्रा संभवतः। छ छ जमा अह की मात्रा छह। स्वतः। स्व जमा त जमा अह की मात्रा स्वतः। सेवन नंबर है निसंदेह। न जमा छोटे की मात्रा जमा अह की मात्रा जमा स जमा अम की मात्रा जमा द जमा छोटे एक की मात्रा जमा ह, निसंदेह। ओके स्टूडेंट्स, इस तरह हम हमने देखा शब्द जोड़ कैसे करते हैं। और जिस वर्णमाला को यानी कि स्वर या व्यंजन के आगे जो जो दो बिंदी लगती है उसे उसका उच्चार कैसे करते हैं? अह, ऐसे करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये आपको आपके नोटबुक में लिखना है और पढ़ना है। Okay, thank you, bye.